Hello my lovely kids, how are you all? So today what we are going to do? See, हमने सर्कल शेप कर ली थी ना, स्क्वायर भी कर लिया, ट्रायंगल भी कर लिया। आज मैम आपको सिखाएंगे how to draw the shape of rectangle, कि rectangle शेप हम कैसे ड्रॉ करते हैं। बस ये लास्ट शेप है, ये आज आपने अच्छे से सीख लेनी है और फिर इसकी प्रैक्टिस करनी है। ओके, rectangle कैसे बनाते हैं हम rectangle? देखो यहाँ पर मैम आपको फोर डॉट्स दे रहे हैं, वैसे ही आपको मम्मा भी फोर डॉट्स देंगे। And how to draw it with the help of this again scale, scale के साथ। देखो यहाँ पे मैम ने आपको डॉट्स दिए हैं वन टू थ्री बॉक्स में, वन ये टू और ये थ्री बॉक्स में टू डॉट्स मैम ने यहाँ पर डाल दिए हैं। ठीक है, यहाँ पर देखो कितने बॉक्स लीव किए हैं मैम ने, one two three four five six. ठीक है, और यहाँ पर वन टू थ्री। ओके, सो अब हमने यहाँ पर शेप ड्रॉ करनी है rectangle. ये डॉट्स आपको मम्मा डाल कर देंगे। ओके, मम्मा आपको ये फोर डॉट्स पुट करके देंगे। आपको क्या करना होगा, ज्वाइन। पहले हम ये वाली डॉट को इस वाली डॉट के साथ ज्वाइन कर लेंगे। ये देखो स्केल को हम ऐसे पुट करेंगे डॉट्स के ऊपर कि स्केल मूव नहीं होना चाहिए। ये देखो ये वन लाइन हमने ड्रॉ कर ली है। ठीक है, अब हमने नीचे वाली लाइन ड्रॉ करनी है इस डॉट को इस डॉट के साथ। ये देखो ऐसे रखा और इसको इसके साथ ऐसे ज्वाइन कर दिया। ठीक है, अब अगेन यहाँ पर करेंगे इस डॉट को इस डॉट के साथ। ठीक है, और यहाँ पर भी अब करेंगे इस डॉट को इस डॉट के साथ। ये आपने सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल, rectangle की बहुत प्रैक्टिस करनी है, ड्रॉ करना है अच्छे से। ये देखो ड्रॉ हो गया ना। इसमें क्या होता है, ये देखो जो स्क्वायर होता है ना, इसमें सारी साइड्स इक्वल है। ये देखो सेम लाइंस है ना, कोई बिग नहीं है कोई स्मॉल नहीं है, सारी लाइंस मैम ने सेम सेम बनाई है, है ना। और यहाँ पर देखो ये है rectangle, इसमें क्या होता है, ये वाली साइड और ये वाली साइड की जो साइड लाइंस है ना वो इक्वल बनाई है, बिग बिग, ये भी बिग है और ये भी बिग है। और ये वाली और ये वाली जो लाइन होती है ना, ये होती है स्मॉल, इधर वाली भी स्मॉल होती है, इधर वाली भी स्मॉल होती है, तभी बनती है शेप rectangle. ये वाली और ये वाली सेम होती है, ये वाली और ये वाली लाइन बिल्कुल सेम होती है। ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, rectangle. And how many sides rectangle has? देखो one two three four, four lines बनाई थी ना हमने यहाँ पे, फोर साइड्स हैं। कितनी साइड्स हैं? Four sides. Okay, so do practice at home. इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, बिल्कुल ये नहीं बोलना कि मुझे नहीं आता, मैंने नहीं बनाना, नो, आपने अच्छे से ड्रॉ करके प्रैक्टिस करके मैम को क्या करना है, पिक सेंड करनी है। और यहाँ पर आपने अपनी मैथ्स बुक ओपन करनी है। यहाँ पर हमने शेप बनाई नहीं थी ना, हमने यहाँ पर सर्कल और स्क्वायर बना लिया था, RECTANGLE और ट्रायंगल रह गया ना आपका। तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पर मैम ने देखो आपको RECTANGLE भी अब सिखा दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपने RECTANGLE भी बनाना है और ट्रायंगल भी बनाना है। सर्कल और स्क्वायर आप बना चुके हो, है ना। तो RECTANGLE और ट्रायंगल बनाकर आपकी बुक ये कंप्लीट हो जाएगी। Okay, so do practice at home. Okay, bye.